कक्षा नवीं, गणित, अध्याय पाँच, एक चर का रैखिक समीकरण। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक इसमें आप करनी है तो चलते हैं, देखते हैं समीकरण वगैरह कैसे बनती है। समीकरण का बनना जैसे दिया तो उदाहरण एक दिया हुआ है, किसी संख्या के तीन गुने में से चार अधिक तेरह के बराबर होते तो मान लेते हैं पहले, माना संख्या x है। तो प्रश्नानुसार क्या हुआ है? प्रश्नानुसार देखो क्या है। संख्या के तीन गुने में से तो संख्या को तीन से गुणा कर देंगे x को तीन से गुणा कर देंगे, से चार अधिक तो चार इसमें जोड़ देंगे तो अधिक हो जाएगा, और बराबर कितना दिया है, तेरह के बराबर होता है। बस यही आंसर हो गया। तो जैसा कहा जाएगा बिल्कुल उसके अनुसार ही करना है आपको। अब ये उदाहरण दो दिया हुआ है, एक लड़के की वर्तमान आयु उसके चार वर्ष पूर्व की आयु की दुगनी है। तो मान लेते हैं माना लड़के की वर्तमान आयु बराबर x वर्ष। अब इसके चार वर्ष पूर्व, तो चार वर्ष पूर्व लड़के की आयु कितनी हो जाएगी, तो चार इसमें से कम हो जाएगी। अब प्रश्नानुसार क्या कहा है देखो, प्रश्नानुसार कहा है वर्तमान आयु, लड़के की वर्तमान आयु उसके चार वर्ष पूर्व की आयु की दुगनी। तो वर्तमान आयु तो x थी और चार वर्ष पूर्व x माइनस चार थी और उसकी दुगनी, तो दो से गुणा कर देंगे, यही आंसर हो जाएगा। अब जो है दिए गए बीजीय समीकरण को कथन से स्पष्ट करना है। कथन कैसे हम लिखते हैं ये है। अब संख्या इसमें दी हुई है तो इसमें लिखना है किसी संख्या, ये लिखना है इसका कथन, किसी संख्या, ये संख्या का चौथाई, संख्या का चौथाई को संख्या में जोड़ने पर, ये संख्या जुड़ी हुई यहाँ दिखाई दे रही है, दस प्राप्त होता है या योगफल दस प्राप्त होता है। अब अगला ये है निम्नलिखित बीजीय समीकरण के लिए कथन बनाना है, सबके लिए कथन लिख लेते हैं। तो माना संख्या x है, तो इस कथन के अनुसार संख्या में से तीन घटाने पर बयालीस आता है, ऐसा लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे संख्या के दुगने में से तीन घटाने पर प्राप्त राशि बयालीस होती है। ऐसे यहाँ पर भी मान लेंगे, माना संख्या x है तो संख्या का बारह गुना है, तो यहाँ लिखेंगे संख्या के बारह गुने में से तीन घटाने पर एक सौ पाँच प्राप्त होता है। ऐसा कुछ आएगा इसमें। अब ये एक और दिया हुआ है, इन पे भी लिखना है। देखिए क्या है, यहाँ आ जाएगा, मान लेंगे माना संख्या x है, माना संख्या x है, ये मान लिया। तो किसी संख्या को संख्या में चार जोड़कर भाग देने पर भागफल 28 आता है। देखो संख्या को उसके चार जोड़ करके भाग दिया गया तब ये अट्ठाईस आया है, आता है। तो यही समीकरण हो गई। यहाँ पर भी लिख लेंगे, माना संख्या x है, ये संख्या हमने x मान ली। अब क्या हो गया, संख्या में छः जोड़ने पर यहाँ लिखेंगे संख्या में छः जोड़ने पर अट्ठाईस प्राप्त होता है। चलिए यहाँ देखिए, यहाँ क्या है, मान लिया यहाँ पर भी माना संख्या तीन है, तो क्या होगा, संख्या में नहीं, संख्या के तीन गुने में आएगा, संख्या के तीन गुने में तीन जोड़ने पर योगफल पंद्रह प्राप्त होता है। ये हो गया। अब हमारी समीकरण हल करने का नंबर आ गया। समीकरण को कैसे हल करते हैं, तो ध्यान रखना इसमें कुछ नियम रहते हैं, उस नियमों का पालन करना पड़ेगा। मान लिया ये प्लस है, अगर इसको बराबर के इस पार भेजते हैं तो ये माइनस का हो जाता है, और यदि माइनस है इसे बराबर के इस पार भेजेंगे तो ये प्लस हो जाएगा। यदि ये गुणा है इसको बराबर के इस पार भेजेंगे तो ये भाग में बदल जाएगा, और यदि भाग है तो इसको बराबर के उधर भेजने पर ये गुणा में बदल जाता है। तो ये नियम है जो आपके हर वक्त काम आते रहेंगे, तो इन नियमों को याद करके चलना है और इसी पर हम चलाएंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है x minus सात बराबर तीन। इस सात को इधर भेज देंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, माइनस है यहाँ पे तो ये हो जाएगा तीन प्लस सात, तो x बराबर कितना हो गया दस, यही आंसर होगा। ऐसे यहाँ देखिए समीकरण तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौदह को हल करने पर, तो मान लेते हैं इसमें ये आपका समीकरण आ गया तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौदह। सबसे पहले पाँच धन का है, उधर भेजेंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा चौदह माइनस पाँच, तीन एक्स बराबर बचेगा नौ, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा नौ बटे तीन, क्योंकि ये तीन गुणा में है, इधर आके बटे में आ जाएगा, तो तीन तीन नौ कितना आ गया तीन आ गया, और ये आंसर होगा। अब ये उदाहरण पाँच है, समीकरण तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौदह, तो यहाँ लिख लेते हैं तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौदह। इसमें क्या हो जाएगा, अब पाँच को इधर भेजेंगे माइनस का हो जाएगा, तो तीन एक्स बराबर चौदह, यहाँ प्लस का है तो इधर जा करके माइनस का हो जाएगा, तो तीन एक्स बराबर कितना बच गया नौ बच गया, तो x बराबर कितना हो जाएगा नौ बटे तीन, तीन से इसे काट देंगे तो ये तीन आ जाएगा और यही आंसर होगा। नंबर छः को देखो, समीकरण दिया हुआ है ये चार एक्स प्लस पाँच बटे तीन बराबर पंद्रह, ये तीन भाग में इधर जा कर के गुणा में आ जाएगा, तो चार एक्स प्लस पाँच बराबर पंद्रह गुणा तीन, तो चार एक्स प्लस पाँच बराबर पंद्रह तो यहाँ पैंतालीस हो जाएगा, इस पाँच को इधर भेज दीजिए तो ये आ जाएगा पैंतालीस माइनस पाँच, तो चार एक्स बराबर हो गया चालीस, तो चार एक्स बराबर चालीस, तो एक्स बराबर हो जाएगा चालीस बटे चार, क्योंकि गुणा में है इधर जाके बटे में आ जाएगा, तो चालीस धाम चार धाम चालीस, तो एक्स बराबर कितना हो गया दस आ गया, ये इसका उत्तर हो गया है। अब एक और प्रश्न आ रहा है आपका, इसे भी देखते हैं जरा।
ये दिया है समीकरण, इतनी दी इसको हल करना है तो ये है चार एक्स माइनस दो एक्स माइनस पाँच बराबर चार प्लस छः एक्स प्लस का तीन। पहले तो यहाँ सही कर लेते हैं, चार एक्स में से दो एक्स के दो एक्स बचेगा, माइनस का पाँच है ये, और यहाँ चार और तीन सात हो जाएगा तो छः एक्स प्लस सात हो गया। अब क्या करना है, इस छः एक्स को इधर पक्षांतरण करना है तो माइनस का छः एक्स हो जाएगा, पाँच को इधर लाएँगे तो ये प्लस का पाँच हो जाएगा, तो छः ये माइनस का चार एक्स बच जाएगा, क्योंकि दो में से छः जाएगा तो बड़े वाले का चिन्ह रखते हैं, और सात और पाँच बारह हो गया, तो यहाँ बच गया x बराबर बारह बटे माइनस का चार, चार एकम चार, चार तिया बारह, तो x बराबर कितना हो गया, माइनस तीन हो गया। यही इसका आंसर होगा। ये आ गई प्रश्नावली पाँच दशमलव एक। निम्न दिए कथनों को समीकरण बनाइए, इनकी प्रथम समीकरण बनाना है। तो दो क्रमागत संख्याओं का योग ग्यारह है, तो मान लेते हैं, माना दो क्रमागत संख्याएँ, एक का अंतर होता है संख्याओं में, तो x और क्या होगा एक अगली x plus एक है, तो क्या करेंगे, इनका योगफल है तो x plus x plus एक बराबर ग्यारह, ये यही आंसर हो जाएगा। अब यह है टिकेंद्र व तेजराम की आयु का योग तीस है, जबकि टिकेंद्र की आयु तेजराम की आयु की दुगनी है। तो पहले मान लेंगे, माना तेजराम की आयु बराबर x वर्ष, तेजराम की आयु की दुगनी है तो कौन है ये, टिकेंद्र, तो टिकेंद्र की आयु कितनी है, दुगनी बताया गया है, तो दो से गुणा कर देंगे तो दो एक्स वर्ष है। अब ये कहा है योग इन दोनों का, तो प्रश्नानुसार जो कहा गया है वो भी लिखना है। प्रश्नानुसार क्या हो गया, इन दोनों का योगफल कितना दिया है, तीस दिया है, ये यहीं पर आंसर हो गया। ये केवल अभी तक समीकरण ही बनानी है, इनको हल नहीं करना है, यानी इन कथनों से हमें केवल समीकरण ही बनानी है। चलते हैं अगली पे। ये दिया हुआ है एक त्रिभुज की एक भुजा दूसरी भुजा की दुगनी और तीसरी भुजा के बराबर है, भुजाओं का योग चालीस है। एक त्रिभुज की एक भुजा दूसरी भुजा की दुगनी और तीसरी भुजा के बराबर है।
तो पहले क्या करिए, इसमें एक त्रिभुज बना लेते हैं, तभी समझ में आएगा आप लोगों को। ये एक त्रिभुज मैंने बना दिया है। त्रिभुज का कुछ नाम दे दीजिए, ए, बी और सी। इस त्रिभुज की एक भुजा दूसरी भुजा की दुगनी है तो मान लिया ये दूसरी भुजा है एक्स तो एक भुजा ये दुगनी हो गई और तीसरी भुजा के बराबर है और ये तीसरी भुजा के बराबर हो गया, यानी एक्स है। त्रिभुज की एक भुजा दूसरी भुजा की दुगनी है, ये एक भुजा जो है, ये ये वाली एक भुजा दूसरी भुजा की दुगनी है और तीसरी भुजा के बराबर है, यानी तीसरी भुजा के बराबर, यानी इसकी बराबर होना चाहिए, तो ये नहीं, ये टू एक्स होना चाहिए। तो मान लेते हैं, माना दूसरी भुजा बराबर एक्स, तो पहली भुजा कितनी हो जाएगी, उसकी दुगनी है तो टू एक्स होगी, और तीसरी भुजा बराबर है इसकी, तो तीसरी भुजा कितनी हो जाएगी, ये भी टू एक्स हो जाएगी। इन्होंने क्या कहा है, भुजाओं का योगफल 40 है, तो यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, भुजाओं का योगफल यानी x plus two x plus two x, ये तीनों का योगफल कितना दिया है इन्होंने, 40 दिया है, ये यही आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन अधिक है, उस आयत का परिमाप पंद्रह है। तो देखिए क्या करते हैं हम, ये ये लंबाई ले ली, ये लंबाई है और ये चौड़ाई है, तो देखते हैं क्या होगा इसके अंदर। तो मान लेते हैं, माना आयत की चौड़ाई बराबर x। अब क्या कह रहे हैं, लंबाई इसकी निकल जाएगी, लंबाई क्या है, चौड़ाई से तीन अधिक है तो x plus तीन हो जाएगा। तो आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है सूत्र। परिमाप इन्होंने कितना दिया है, पंद्रह दिया है, दो लंबाई कितनी दी है, x plus तीन, तो x plus तीन और चौड़ाई x है, और ये यहीं पर आंसर हो जाएगा। बस इतना ही करना था इसको। चलिए ये एक और दिया हुआ है पांचवा, रमेश दिनेश व सतीश के पास दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में पेंसिल है। तो मानना पड़ेगा इसमें तीनों में अनुपात पहले लिख लेते हैं। कितना दिया हुआ है? दो अनुपात तीन अनुपात चार। तो माना रमेश की पेंसिल बराबर, रमेश का पहला नाम है इसलिए दो एक्स हो जाएगा। दूसरे नंबर पे कौन है? दिनेश। तो दिनेश की पेंसिलें कितनी हैं ये भी लिख लेते हैं। ये पेंसिल तीन एक्स हो जाएगी। और कौन बचा? सतीश। तो सतीश को भी लिख लेते हैं। सतीश की पेंसिल कितनी है? ये आपका चार एक्स हो जाएगा, क्योंकि अनुपात चार में दिया हुआ है। अब प्रश्नानुसार कुल संख्या अट्ठारह है, तो प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा? कुल संख्या यानी सबको जोड़ देंगे, टू एक्स थ्री एक्स और प्लस फोर एक्स बराबर कितना है? ये दिया हुआ है अट्ठारह, तो यहाँ पे आप अट्ठारह लिख लेंगे तो ये आंसर हो जाएगा। अब है नीचे दिए गए समीकरणों को हल करना है, यानी अब समीकरणों को फिर से हल करके दिखाना है, यानी x का मान निकालना है हम लोगों को। तो देखते हैं कैसे निकलता है। तो ये पहले दिया हुआ है पाँच एक्स प्लस दो बराबर सत्रह, पहले दो को इधर भेजेंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो पाँच एक्स बराबर सत्रह माइनस दो, तो पाँच एक्स बराबर कितना बच गया? पंद्रह। तो एक्स बराबर पंद्रह बटे पाँच हो जाएगा, पाँच गुणा में इधर जाके बटे में जाएगा तो पाँच तिया पंद्रह, तो x का मान तीन आ गया, यानी ये आंसर हो जाएगा। चलिए एक और ये समीकरण दी हुई है, ये फाइव पी प्लस वन बराबर चौबीस है, तो फाइव पी बराबर कितना हो जाएगा? चौबीस, और ये माइनस का वन हो जाएगा, तो फाइव पी बराबर कितना बच गया? तेईस बच गया। तो पी यहाँ पाँच गुणा में है, इधर जा कर के बटे में आ जाएगा, तो तेईस बटे पाँच हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न भी देख लेते हैं। तो यहाँ दिया हुआ है चार एक्स प्लस आठ एक्स बराबर सत्रह x minus nine minus one, आठ और चार हो गया बारह एक्स, इस सत्रह एक्स को इधर ले आ लो तो माइनस का हो जाएगा, माइनस नौ और ये माइनस वन कितना हो गया? दस हो गया। तो ये सत्रह में बारह में सत्रह गया तो माइनस का पाँच एक्स बचेगा और माइनस का दस हो जाएगा। एक्स बराबर माइनस दस, तो ये बटे में चला जाएगा, माइनस का पाँच हो जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा और पाँच दूनी दस हो जाएगा, तो x का मान दो आएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर भी देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। ये ये दिया हुआ है माइनस का सात है, प्लस का तीन टी है, माइनस का नाइन टी है, बराबर बारह टी है, माइनस पाँच। तो पहले देख लेते हैं, सात माइनस का है, नौ माइनस का, तो नौ और सात सोलह हो गया माइनस का, तीन टी और ये नहीं कुछ गड़बड़ हो गया है, फिर से देखते हैं, ये तीन टी है और माइनस का नौ टी है तो माइनस का छः टी हो गया और ये माइनस का सात है बराबर बारह टी माइनस का पाँच है। बारह टी को इधर ले आओ, माइनस छः टी तो ये माइनस का बारह टी हो जाएगा, सात को इधर ले जाएँगे तो ये प्लस का सात हो जाएगा। अब ये हो गया बारह और छः अट्ठारह टी बराबर कितना हो गया, प्लस का दो, तो टी बराबर हो गया दो बटे अट्ठारह माइनस का, और यहीं पर आंसर हो जाएगा। चलिए ये भी देख लेते हैं, तीन है और जेड माइनस टू है, प्लस का फाइव जेड बराबर दो दिया है, इसकी गुणा कर दीजिए अंदर, तो तीन जेड माइनस छः हो जाएगा और प्लस का पाँच जेड बराबर दो हो गया, तो तीन जेड और पाँच कितना हो गया, आठ जेड हो गया, और छः को उधर भेज देंगे तो प्लस का छः हो जाएगा, तो आठ जेड बराबर आठ, तो जेड बराबर ये गुणा में है तो इधर जा कर के बटे में आ जाएगा, कट जाएगा और एक आ जाएगा, जेड का मान एक हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा हमारा। अब देखते हैं निम्नलिखित कथन समीकरणों के लिए कथन बनाइए, मतलब अब कथन लिखना है। चलिए पहले लिख लेंगे, माना संख्या x है, ये संख्या हमने x मान ली, तो संख्या में तीन जोड़ने पर ये लिखा जाएगा, इसमें संख्या में तीन जोड़ने पर योगफल सत्ताईस प्राप्त होता है। ये हो गया। इसमें देखिए यहाँ भी मान लीजिए माना संख्या x है, तो क्या होगा, संख्या के आधे में संख्या को, संख्या का आधा है, इसको संख्या को जोड़ दें, संख्या को जोड़ने पर योगफल 18 प्राप्त होता है। चलिए यहाँ देखिए क्या है ये, माना संख्या x है, अब संख्या को संख्या में दो जोड़कर भाग देने पर भागफल तीस प्राप्त होता है।
तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ये सब आंसर हैं, ऐसे ही आंसर लिखे जाएँगे इन सब के। केवल स्टेटमेंट भर देना है और आंसर लिखने हैं इसके। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। ये आपका प्रश्न समीकरणों को हल करना है फिर से। ये इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज इस वक्त है, इसमें जो भी है इसमें से एक प्रश्न जरूर आएगा एग्जाम में। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसमें। अब ये six plus four minus M है, ब्रैकेट खोल दिया, अब आठ के अंदर गुणा कर दिए तो आठ तिया चौबीस एम प्लस आठ पंजे चालीस हो गया। चलिए अब देखते हैं, अब ये चार और छः हो गया दस माइनस एम बराबर कितना हो जाएगा चौबीस एम प्लस चालीस। इस एम को इधर ले आओ, माइनस का एम है, माइनस का चौबीस एम प्राप्त होगा बराबर ये चालीस तो ऐसे ही है, ये दस इधर आकर के माइनस का हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस का पच्चीस एम बराबर ये हो जाएगा कितना तीस बच जाएगा। तो m बराबर तीस बटे माइनस का पच्चीस, तो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच चंग तीस कितना आ गया माइनस का छः बटे पाँच, इसका आंसर हो गया। यहाँ भी देख लेते हैं, इसके अंदर गुणा कर दीजिए तो दो के माइनस दस हो जाएगा और प्लस का तीन के है बराबर के है और प्लस का सिक्स है, तो दो और तीन पाँच के हो गया और माइनस दस बराबर के प्लस सिक्स। के वाले एक तरफ कर लो तो पाँच के माइनस के इधर आ जाएगा, माइनस का हो जाएगा, ये दस उधर जा कर के प्लस का हो जाएगा, तो छः प्लस दस हो गया। ये बचा चार के बराबर सोलह, तो के बराबर सोलह बटे चार, चार एकम चार, चार चौक सोलह, तो के का मान चार आ गया, यही आंसर होगा। चलिए यहाँ देखते हैं, इसके अंदर गुणा कर दीजिए तो फाइव पी प्लस चार तिया बारह माइनस चार दूनी आठ पी बराबर ये दस में से दो गए कितना बचा, ये माइनस का आठ बच जाएगा। पाँच है, ये माइनस का आठ है तो माइनस का तीन पी बचेगा और इस पी को इधर ले आओ तो माइनस का पी हो जाएगा, ये माइनस का आठ पहले से ही, इस बारह को उधर ले जाओ तो माइनस का बारह हो जाएगा, तो माइनस का ये दोनों मिलके चार पी हो गया और माइनस का बारह आठ बीस हो गया, तो p बराबर हो जाएगा माइनस का बीस बटे माइनस चार, माइनस माइनस कट जाएगा, चार एकम चार, चार पंजे बीस, तो p का मान पाँच आ गया, ये आंसर है। यहाँ पर भी देख लेते हैं जरा क्या है, ये x बटे तीन बराबर सात बटे पचहत्तर और माइनस का एक हो जाएगा, इसका लघुत्तम ले लें तो पचहत्तर आ जाएगा, सात माइनस पचहत्तर कितना बच जाएगा, यहाँ x बटे तीन चल रहा है, कितना बचेगा ये? माइनस का पंद्रह में से सात गए आठ और यहाँ बच गया छः और बटे में पचहत्तर है, तो x बराबर हो जाएगा माइनस सिक्सटी एट बटे पचहत्तर गुणा तीन, तीन से काट दो तो पच्चीस आ जाएगा, तो कुल मिला के माइनस अड़सठ बटे पच्चीस, यही आंसर हो जाएगा।
चलिए ये एक और प्रश्न देख लेते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका भी अब लघुत्तम लेके करना है। पहले लघुत्तम लेंगे तो कितना आएगा, दो आ जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा दो एम, यहाँ बटे में एक मान लेंगे, और माइनस का एम है लेकिन बटे की पूरी लाइन एक ब्रैकेट का काम करती है तो ये चिन्ह बदल जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और बराबर कितना हो गया यहाँ पे, यहाँ लघुत्तम लेंगे तो तीन आएगा, तीन एकम तीन इसे बटे में एक मान लेंगे, और माइनस का एम है ये भी ब्रैकेट की तरह काम करेगा, ब्रैकेट खुलेगा तो प्लस हो जाएगा क्योंकि बाहर माइनस है। अब देखिए दो एम में से एक एम गया तो बचा एम और प्लस का एक बटे दो हो गया, और यहाँ से कितना बचा, तीन और दो हो गया पाँच, माइनस का एम बटे तीन। अब इसकी ब्रज गुणा कर देते हैं तो तीन यहाँ आ जाएगा, एम प्लस वन यहाँ आ जाएगा, दो यहाँ आ जाएगा, पाँच माइनस एम यहाँ हो जाएगा, गुणा कर दो, तीन एम प्लस तीन हो जाएगा बराबर पाँच दूनी दस माइनस का दो एम। चलिए एम वाले इकट्ठे कर लेते हैं एक तरफ, तीन एम इसको इधर ले जाएंगे तो प्लस का दो एम हो जाएगा बराबर दस है और ये माइनस का तीन हो जाएगा, तो तीन और दो पाँच एम हो गया बराबर दस में से तीन गए सात बचा, तो एम बराबर सात बटे पाँच हो गया और ये आंसर हो गया। चलिए यहाँ देखते हैं क्या होगा। अब इसमें लघुत्तम ले लेते हैं, पहले लघुत्तम चार तिया बारह हो जाएगा तो पहले बारह लघुत्तम ले लेते हैं, तो अब क्या बचेगा, तीन की इधर गुणा हो जाएगी तीन और थ्री टी माइनस टू हो जाएगा, और माइनस चार की इधर गुणा हो जाएगी और टू टी प्लस थ्री हो जाएगा ये, और बराबर यहाँ भी लघुत्तम ले लीजिए, तीन आ जाएगा, दो आ जाएगा, माइनस का तीन टी हो जाएगा, ये लघुत्तम में बटे एक मान लेंगे। चलिए देखते हैं इसके अंदर गुणा कर दो, तीन तिया नौ टी और इसके साथ माइनस का छः, माइनस चार दूनी आठ टी हो जाएगा और अंदर चिन्ह बदलेगा, चार तिया बारह, माइनस का बारह हो जाएगा और बटे में कितना है बारह बराबर ये दो माइनस तीन टी है बटे में तीन। देखिए नौ में से आठ गए तो एक ही टी बचेगा और ये बारह और छः अट्ठारह हो गया माइनस का और बटे में बारह है बराबर यहाँ दो माइनस थ्री टी बटे में तीन है। अब तिरछी गुणा कर लीजिए तो तीन की गुणा यहाँ हो जाएगी टी माइनस अट्ठारह में और बारह की गुणा हो जाएगी दो माइनस तीन टी में, तो ये हो जाएगा तीन टी माइनस अठारह तिया चौवन बराबर बारह दूनी चौबीस माइनस बारह तिया छत्तीस टी। अब टी वाले सब एक तरफ ले लो, माइनस का छत्तीस है तो प्लस का छत्तीस हो जाएगा और बराबर चौबीस है, इधर जा कर के प्लस का चौवन हो जाएगा, तो छत्तीस और तीन उनतालीस टी हो गया और ये चार और चार आठ और दो और पाँच सात, तो टी बराबर हो गया सात आठ बटे उनतालीस, तो उनतालीस दूनी अठहत्तर यानी दो आ गया और यही हमारा आंसर होगा।
चलिए यहाँ पे देखते हैं, ये एक और प्रश्न दिया हुआ है, एक्स बटे दो। इसमें पहले अंकों को एक तरफ कर लेते हैं तो x बटे दो है, माइनस का x बटे तीन हो जाएगा, और इसको इधर ले जाओ तो एक बटे चार, ये प्लस का एक बटे पाँच हो जाएगा, इधर माइनस है इधर प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा। इसका लघुत्तम लीजिए छः आएगा, तो यहाँ से क्या बचा, तीन एक्स माइनस का दो एक्स हो जाएगा, इसका लघुत्तम लेंगे तो कितना आएगा, बीस आएगा, तो यहाँ पाँच प्लस चार हो जाएगा। देखते हैं ये एक्स, तीन एक्स में से दो एक्स गया तो एक्स बचा, एक्स बटे छः और पाँच और चार नौ, नौ बटे बीस हो जाएगा, तो x बराबर नौ बटे बीस गुणा छः हो जाएगा, तो दो तिया छः और दो दहम बीस, तो x का मान नौ तिया सत्ताईस और बटे दस है। अब सत्ताईस को अगर भाग देना चाहो तो दस दूनी बीस और ये सात बटे दस हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ भी देखते हैं, नाइन एक्स, नाइन एक्स बटे सात माइनस छः एक्स बराबर पंद्रह दिया हुआ है, इसकी तिरछी गुणा कर दीजिए इसको बटे एक मान करके, तो नाइन एक्स बराबर हो जाएगा पंद्रह और सात माइनस छः एक्स, तो नाइन एक्स बराबर पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और पंद्रह छंग नब्बे एक्स, तो नब्बे एक्स को इधर ले आइए तो प्लस का नब्बे एक्स हो जाएगा बराबर एक सौ पाँच, नब्बे और नौ निन्यानवे एक्स बराबर एक सौ पाँच, तो x बराबर एक सौ पाँच बटे निन्यानवे कटता है क्या, देख लेते हैं, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, अब नहीं कटेगा, तो x बराबर हो गया पैंतीस बटे तैंतीस, यही आंसर है। या इसको सही करना चाहो तो एक सही दो बटा तैंतीस हो जाएगा आंसर। देखो कैसे तैंतीस कम तैंतीस और दो पैंतीस, यही आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं, ये अंतिम चरण का क्वेश्चन है, देख लेते हैं इस एक्सरसाइज का। इसमें भी तिरछी गुणा पहले करनी है, तो ये पाँच की गुणा किसमें हो जाएगी, तीन वाई प्लस चार में, और बराबर माइनस का दो है, दो माइनस छः वाई हो जाएगा। गुणा कर दीजिए, पाँच तिया पंद्रह वाई हो जाएगा और प्लस पाँच चौक बीस हो जाएगा, और यहाँ से माइनस का चार हो जाएगा, इसकी गुणा करेंगे तो प्लस का छः दूनी बारह वाई हो जाएगा। तो पंद्रह वाई माइनस का इधर जा करके बारह वाई हो जाएगा, ये माइनस का चार है, इधर जा करके माइनस का बीस हो जाएगा, तो पंद्रह में से बारह गया तीन वाई और माइनस का ये कितना हो गया चौबीस, तो वाई बराबर माइनस चौबीस बटे तीन, तीन अठे चौबीस, वाई बराबर माइनस एट हो गया और यही इसका आंसर हो जाएगा। ये एक्सरसाइज यहीं समाप्त हो रही है। नीचे आप लोगों को एक लाल रंग का बटन दिखाई दे रहा होगा, इसको इसको दबा करके सब्सक्राइब करेंगे तभी मेरा वीडियो आप लोगों को मिलेगा, जैसे ही मैं डालूंगा वैसे ही मिलेगा। मैं बहुत सारी क्लास का डालता हूँ, जो तुम्हारी क्लास का हो केवल वही लेना, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का फ़ायदा हो सके। ये शेयर वाला बटन दबा करके शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद, thank you. इसी के साथ मैं आर एस प्रसाद सर आज समाप्त करता हूँ।